हेलो एवरीवन, मैं हूँ रीना और आप सभी का स्वागत है Reena Ki Duniya में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चिकन दम बिरयानी की रेसिपी। तो चलिए फटाफट रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो चिकन दम बिरयानी बनाने के लिए सबसे पहले बनाएंगे ब्राउन प्याज। तो हमने यहाँ गैस पे रख दी है कढ़ाई, तेल हमारा गरम हो रहा है और यहाँ पे हमने चार से पाँच मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से कट करके ली है और इसको करना है गोल्डन ब्राउन। तो तेल हमारा यहाँ पे गरम हो गया है, तो चलिए प्याज को ऐड कर देते हैं और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। और अगर आपके पास पहले से ब्राउन प्याज हो तो आप इसको, इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज हमारा हो गया है। इससे ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है, ये ठंडा होने के बाद और डार्क होगा। तो चलिए इसको फटाफट निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज पहले से थोड़ा डार्क हो गया है। और यहाँ पे हमने साढ़े सात सौ ग्राम चिकन को अच्छे से धो के वॉश करके ले लिया है और वॉश करने के बाद इसको करना है मैरिनेट। तो इसमें जाएगा मैरिनेट करने के लिए दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर है, तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसमें दो से तीन चम्मच ऐड करना है दही। तो यहाँ पे हमने तीन चम्मच दही ऐड की है, करीबन सौ ग्राम के करीबन। तो दही को ऐड करने के बाद इसमें जाएगा फ्रेश हरा धनिया और पुदीने के पत्ते। हमने इसको अच्छे से धो के कट कर ली थी। और पुदीने के पत्ते ऐड करने के बाद इसमें जाएगा बिरयानी मसाला दो बड़ा चम्मच। आप कोई भी ब्रांड का बिरयानी मसाला ले सकते हैं। और बिरयानी मसाला ऐड करने के बाद इसमें जाएगा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। आप अपने स्वाद के अनुसार ही नमक ऐड करें। और नमक ऐड करने के बाद इसमें ऐड कर देना है एक नींबू का रस। तो यहाँ पे हमने नींबू का रस भी ऐड कर दी है। साथ ही में जाएगा तेल। हमने यहाँ चार से पाँच चम्मच तेल ऐड की है। और तेल ऐड करने के बाद इसको अच्छे से करना है मिक्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसको मिक्स कर रही हूँ और इस तरह से हमने मिक्स कर दिया है। और मिक्स करने के बाद इसमें जाएगा ब्राउन प्याज। हमने जो अभी फ्राई किया था प्याज को, तो यहाँ पे हमने प्याज को भी ऐड कर दिए। थोड़ा सा प्याज हमने रख लिया है, बाद में काम आएगा। और प्याज ऐड करने के बाद वापस से एक बार मिक्स करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने मिक्स कर दी है। और मिक्स करने के बाद इसमें लगा देना है ढक्कन और इसको एक घंटे के लिए छोड़ देना है मैरिनेट होने के लिए। तो चलिए इसको रख देते हैं साइड में और देख लेते हैं चावल। तो यहाँ पे हमने बासमती चावल साढ़े सात सौ ग्राम ली है।
और इसको अच्छे से दो से तीन पानी से धो के साफ़ कर लेना है। उसके बाद इसमें पानी ऐड कर देना है। तो चलिए वॉश कर लेते हैं चावल को। तो यहाँ पे अच्छे से हमने वॉश करके वापस पानी ऐड कर दी है और पानी ऐड करने के बाद इसको 20 मिनट के लिए छोड़ देना है चावल को। और 20 मिनट के बाद हमने गैस पे रखी है पानी गर्म होने के लिए और उसमें ऐड करना है दो बड़ा चम्मच नमक और कुछ खड़े मसाले, जो भी आपके पास खड़े मसाले हो और दो, इसमें दो तेज़ पत्ता भी ऐड कर देना है। तो यहाँ पे तेज़ पत्ता भी मैं ऐड कर दी हूँ और इसको ढक्कन लगा दें और उबाल आने दें। तो चलिए देख लेते हैं उबाल आया या नहीं पानी में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छा खासा उबाल आ रहा है। तो उबाल इसमें ऐड करना है धनिया पुदीने के पत्ते, साथ ही में ऐड कर देना है चावल को धीरे धीरे करके। तो यहाँ पे हमने सारे चावल को ऐड कर दिया और आधा नींबू का रस जाएगा इसमें और एक चम्मच के करीबन तेल या घी। तो चलिए घी को ऐड कर देते हैं और घी को ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिला देना है और मिलाने के बाद ढक्कन लगा के उबाल आने देना है और चावल को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सेवेंटी फाइव परसेंट ही यहाँ पे पकाना है, बाकी का हम दम पे पकाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चावल इस तरह का होना चाहिए। तो चलिए गैस को बंद कर देते हैं और पानी को निकाल लेते हैं। और ये पानी को हमको फेंकना नहीं है, हम बाद में यूज करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चावल हमारा खिला खिला बना है। तो आप चाहें तो किसी थाली या बर्तन में फैला दें। और हमने गैस पे रख दी है कढ़ाई और एक चम्मच इसमें तेल ऐड कर दिया है। और तेल हमारा गर्म हो गया है तो कुछ खड़े मसाले इसमें ऐड कर देना है। आपके पास जो भी खड़े मसाले हो वो ऐड करें। तो हमने यहाँ पे जीरा, काली मिर्च, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी ऐड की है। कुछ सेकंड के लिए खड़े मसालों को सौते कर लेना है। उसके बाद ऐड कर देना है चिकन को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने चिकन को ऐड कर दी है और इसको अच्छे से करना है मिक्स। और मिक्स करने के बाद ढक्कन लगा दें और आठ से नौ मिनट के लिए इस चिकन को फ्राई करना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे हमें फ्राई करते हुए पाँच से सात मिनट हो गए हैं। तो यहाँ पे ऐड किया है हमने एक टमाटर को। अगर आपको बिरयानी में टमाटर नहीं पसंद हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चिकन को। तो हमने ढक्कन लगा दी है मिक्स करके। और यहाँ पे टोटल दस मिनट हो गए हैं फ्राई करते हुए चिकन को। तो इसमें हमने जो चावल का पानी निकाला था दो करची वो ऐड कर देना है और उसके बाद चिकन को और मिक्स कर देना है और मिक्स करके ढक्कन लगा देना है और पाँच मिनट के लिए चिकन को छोड़ देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच मिनट के बाद हमारा चिकन तैयार है। चिकन को भी एट्टी फाइव परसेंट ही पकाना है।
तो चलिए फटाफट बिरयानी का लेयरिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक तपेली ली है और चारों साइड से हमने घी को ग्रीस कर दिया है और उसके बाद इसमें ऐड करना है चिकन। चारों साइड से फैला देना है चिकन को। और उसके बाद इसमें जाएगा चावल। चावल को भी फैला देना है चारों साइड से। और उसके बाद ऐड करना है थोड़ा सा बिरयानी मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला। और साथ ही में ऐड करना है धनिया पुदीने के पत्ते, ब्राउन प्याज। और सेम ही प्रोसीजर को दोहराना है यहाँ पे, चिकन जाएगा, चिकन को फैला देना है। वापस से चावल चावल को भी फैला देना है। और उसके बाद जाएगा इसमें बिरयानी मसाला, गरम मसाला, ब्राउन प्याज, धनिया पुदीने के पत्ते। और साथ ही में यहाँ पे जाएगा दो बड़ा चम्मच घी। घी से बिरयानी में मॉइस्चर अच्छा रहता है, एकदम रूखा रूखा आपका बिरयानी नहीं बनेगा, एकदम खिला खिला बनेगा। तो यहाँ पे हमने दो बड़े चम्मच घी को ऐड कर दी है। और लास्ट में जाएगा इसमें फूड कलर। अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते हैं तो आपके पास केसर हो तो उसको दूध में भिगा के दो बड़ा चम्मच वो भी ऐड कर सकते हैं। तो हमारा बिरयानी तैयार है दम पे जाने के लिए। तो हमने यहाँ पे दो लेयरिंग लगाया है बिरयानी का, आप चाहें तो ज़्यादा लगा सकते हैं। और हमने ढक्कन लगा दी है इसमें, और आप चाहें तो इसमें सिल्वर पेपर या फिर आटे का लीड या मलमल का कपड़ा लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आटा लगा रही हूँ, चारों साइड से अच्छे से लगा देना है, आप देख सकते हैं। तो गैस पे हमने रख दिए पुराने तवे को और फुल फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए तवे को गरम कर लेना है। और उसके बाद उस पर रख देना है बिरयानी को दम देने के लिए। तो यहाँ पे हमने गैस पे रख दी है बिरयानी और पाँच मिनट के लिए फुल फ्लेम पे रहने दें। उसके बाद लो फ्लेम करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए बिरयानी को छोड़ दें दम पे। और यहाँ पे बीस मिनट हो गया है, तो चलिए देख लेते हैं बिरयानी को। तो हमने आटे को हाथ से खोलने की कोशिश की तो बहुत गर्म है, आप चाकू से सहायता से ही खोलें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा बिरयानी एकदम तैयार है। तो तुरंत ही इसको नहीं खोलें, पाँच मिनट के बाद ही खोलें ताकि आपका चावल टूटे नहीं। तो चलिए फटाफट बिरयानी को सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने गर्मा गर्म चिकन दम बिरयानी को सर्व कर दिया है और एकदम खिले खिले बने हैं हमारी बिरयानी। आप देख सकते हैं बिरयानी कितनी टेस्टी और यमी दिख रही है। तो आज की ये मज़ेदार रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।